आज मैं आपको AQI यानी कि Air quality index के बारे में एकदम बेसिक जानकारी दूंगा, शॉर्ट एंड स्वीट तरीके से समझाऊंगा ताकि आपको समझ में आ सके, आसान भाषा में समझाऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं AQI क्या है। AQI का full form air quality index होता है। आपको बस इतना समझ लेना है कि AQI की मदद से आपको इतना पता चल जाएगा कि आपके आसपास की जो भी हवा है उसकी गुणवत्ता क्या है, सांस लेने लायक है या नहीं। एक्चुअल में हमारी आसपास जो भी हवा होती है उसमें कई सारे पोल्यूएंट्स होते हैं, जैसे कि पी एम टू पॉइंट फाइव यानी कि particulate matter two point five micron, ten micron, carbon monoxide, ozone, ammonia, sulphur dioxide, nitrogen dioxide. तो ये जो भी पोल्यूएंट्स होते हैं, मतलब कि जो प्रदूषण कारक होते हैं जिससे हवा प्रदूषित होती है और वो पॉइजनियस होती जाती है, ये जो भी पोल्यूएंट्स होते हैं उसका एनालिसिस करके एक सिंगल डिजिट में या फिर एक स्केल के अंदर आपको एक आंकड़ा दिया जाता है, जिससे पता चल जाता है कि आपके आसपास की जो हवा है उसमें कितना प्रदूषण है और उस हवा में आप अच्छे से सांस ले पाओगे कि नहीं। तो इसे हम कहते हैं AQI। बेसिकली AQI एक मेजर होता है, एक मापदंड होता है हवा की गुणवत्ता जो आपके आसपास है वो जानने के लिए। अब मैं आपको कुछ पोल्यूएंट्स यानी कि प्रदूषण कारकों के बारे में बताऊंगा जिसे AQI के अंतर्गत measure kiya jata hai। नंबर एक है पी एम टू पॉइंट फाइव यानी कि पार्टिकुलेट मैटर टू पॉइंट फाइव माइक्रोन। ये बहुत ही छोटे पार्टिकल्स होते हैं, बहुत ही छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो आपके फेफड़ों तक पहुंच सकते हैं। नंबर दो है पी एम टेन यानी कि particulate matter ten micron. Relatively थोड़े बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं, थोड़े बड़े पार्टिकल्स होते हैं जो आपके नाक, आपके गले तक पहुंच सकते हैं, उससे आगे नहीं बढ़ते, वहां पर रुक जाते हैं। नंबर तीन है सल्फर डाइऑक्साइड यानी कि एस ओ टू। जब भी फॉसिल फ्यूल्स का इमिशन होता है, जब भी इंडस्ट्री में कोई स्पेशल प्रोसेस होती है, तो ऐसे में इमिशन के रूप में सल्फर डाइऑक्साइड हवा में मिल जाता है। नंबर चार है nitrogen dioxide N O two. Vehicle emission, कुछ पावर प्लांट के इमिशन में आ, उसके बाय प्रोडक्ट के तौर पर हवा में एन ओ टू यानी कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड घुलता जाता है। नंबर पांच है कार्बन मोनोऑक्साइड। देखिए, जब भी आ, किसी भी ईंधन का, किसी भी फ्यूल का अपूर्ण दहन होता है तो ऐसे में कार्बन मोनोऑक्साइड हवा में घुल जाता है। जब भी कोई चीज़ जल रही होती है तो अगर काला धुआं निकल रहा है, गहरा काला धुआं है, तो फिर उसे हम कहेंगे अपूर्ण दहन, यानी कि ऐसे केसेस में वहां पर कार्बन मोनोऑक्साइड वायु उत्पन्न होता है और वो हवा में घुलता जाता है। नंबर छह है ओजोन ओ थ्री। सनलाइट के प्रेजेंस में टेम्परेचर थोड़ा बढ़ता है, ऐसे में नाइट्रोजन ऑक्साइड्स और कुछ वोलेटाइल ऑर्गेनिक्स कंपाउंड एक साथ मिल जाते हैं, रिएक्ट करते हैं और ओजोन वायु उत्पन्न होता है जो हमारे फेफड़ों के लिए काफी हानिकारक होता है और हवा में घुलता मिलता जाता है।
नंबर सात है अमोनिया एन एच थ्री। खास करके जो एग्रीकल्चर प्रोसेस होती है, एक्टिविटीज़ होती है, कुछ स्पेशल इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ होती है, प्रोसेस होती है, तो ऐसे में उसकी बाय प्रोडक्ट के तौर पर अमोनिया निकलता है जो हवा में घुल जाता है, काफ़ी हानिकारक होता है। अब बात करते हैं different ranges ऑफ AQI यानी कि Air quality index के बारे में। हवा को उसकी गुणवत्ता के आधार पर मेनली छह विभागों में बांटा जाता है। नंबर एक है जीरो टू फिफ्टी यानी कि शून्य से लेकर पचास तक, उसे गुड कंसिडर किया जाता है। अगर आपके आसपास की हवा की AQI वैल्यू जीरो से लेकर पचास के बीच में है तो उसे गुड कंसिडर किया जाएगा। मतलब कि ये हेल्दी इंडिविजुअल्स जिन्हें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है उसके लिए तो ये हवा सुरक्षित है ही। साथ ही साथ ऐसे लोग जिन्हें पहले से ही श्वसन तंत्र से संबंधित कोई समस्या है, जैसे कि अस्थमा की प्रॉब्लम है, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, सीओपीडी यानी कि क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज है, या फिर ऐसे लोग जिन्हें कोई ना कोई मेडिकल कंडीशन है जैसे कि हृदय संबंधित कोई समस्या है, तो ऐसे में वह लोग एक सेंसिटिव ग्रुप में आ जाते हैं, तो उनके लिए भी ये हवा सुरक्षित मानी जाती है अगर AQI की वैल्यू जीरो से लेकर फिफ्टी तक है तो। नंबर दो है fifty one to one double zero यानी कि इक्यावन से लेकर सौ के बीच में, जिसे हम कह सकते हैं सेटिस्फैक्ट्री। मतलब कि अगर आपके आसपास की हवा का AQI fifty one से हंड्रेड के बीच में है तो उसे हम सेटिस्फैक्टरी यानी कि संतोषजनक मानेंगे कि ऐसी हवा के अंदर अगर आप सांस लेते हो तो जनरली कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। जो लोग सेंसिटिव ग्रुप वाले हैं जिन्हें पहले से ही कोई मेडिकल कंडीशन है, खास करके श्वसन तंत्र से संबंधित, उन्हें थोड़ा बहुत प्रिकॉशन रखना जरूरी होता है। नंबर तीन है one zero one two two double zero यानी कि एक सौ एक से लेकर दो सौ, जिसे मॉडरेट मतलब कि ओके ओके, बहुत ही ज़्यादा खराब भी नहीं और बहुत ही ज़्यादा अच्छी भी नहीं। ऐसी जो AQI होती है, ऐसी कंडीशन होती है हवा की, उसमें जो सेंसिटिव ग्रुप वाले लोग होते हैं उन्हें थोड़ी केयर करनी ज़रूरी होती है। जो लोग नॉर्मल इंडिविजुअल है, जो लोग हेल्दी इंडिविजुअल है, मतलब कि स्वस्थ लोग हैं, उन्हें इतनी ज़्यादा केयर नहीं करेंगे तो चलेगा, लेकिन उन्हें भी थोड़ी बहुत केयर करनी पड़ेगी। नंबर चार है two zero one two three double zero यानी कि दो सौ एक से लेकर तीन सौ, जिसे पुअर कहा जाता है। अगर आपके आसपास एयर क्वालिटी इस प्रकार की है तो उसे खराब माना जाता है। जो सेंसिटिव ग्रुप वाले लोगों के लिए तो खराब है ही, साथ ही साथ अगर जो हेल्दी इंडिविजुअल्स है वो अच्छे से केयर नहीं करते हैं तो उन्हें भी प्रॉब्लम हो सकती है। नंबर पाँच है three zero one two four double zero, मतलब कि इसे हम पुअर, वेरी पुअर कहेंगे। अगर आपके आसपास की AQI की वैल्यू थ्री जीरो वन यानी कि तीन सौ एक से लेकर चार सौ के बीच में है तो हेल्दी इंडिविजुअल्स को भी बहुत ही अच्छी तरीके से ध्यान रखना होगा। जब भी वह लोग बाहर जाते हैं तो मास्क लगा कर जाएं, फिर जो भी जरूरी प्रिकॉशन है वो करना जरूरी होता है। और ये जो हवा होती है वो जो सेंसिटिव ग्रुप होता है जिन्हें पहले से ही श्वसन तंत्र से संबंधित कोई समस्या है, हृदय संबंधित कोई समस्या है, तो उनके लिए काफी हानिकारक हो सकती है। नंबर छह है four zero one two five hundred यानी कि चार सौ एक से लेकर पाँच सौ तक की, जिसे सीवियर कहा जाता है। देखिए ये जो हवा होती है वो हेल्दी इंडिविजुअल्स और जो सेंसिटिव ग्रुप है दोनों के लिए खतरनाक होती है। अगर हेल्दी इंडिविजुअल्स थोड़ी बहुत भी लापरवाही करते हैं तो ऐसे में उन्हें लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन हो सकती है। ऐसे में जो लोग सेंसिटिव ग्रुप वाले हैं, जिन्हें पहले से ही कोई मेडिकल कंडीशन है, तो उन लोगों के लिए भी लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन का सामना उन्हें करना पड़ सकता है। तो इस प्रकार से मेनली छह भागों में इसे विभाजित किया जाता है। अलग अलग वेबसाइट्स पर, अलग अलग वीडियोस में, अलग अलग जो भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट होते हैं या फिर जो डिफरेंट कंट्रीज़ है उनमें ये जो भी रेंज होती है अलग अलग हो सकती है। कहीं पर ये जो हमने यहाँ पर छः टाइप के बारे में बात की तो कहीं जगह पर आठ टाइप होते हैं, कहीं जगह पर कलर कोडिंग होती है। जैसे कि ग्रीन है तो नो प्रॉब्लम, सेफ्टी है, सुरक्षित है। अगर येलो है तो एक्सेप्टेबल है, ध्यान रखना जरूरी है। ऑरेंज है तो चेतावनी है कि यहाँ पर आपको संभलने की जरूरत है। पर्पल है तो थोड़ी हानिकारक है, रेड है तो उससे ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। और अगर मरून है यानी कि बहुत ही ज़्यादा जिसे कहते हैं डार्क रेड है, तो ऐसे केसेस में वो लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है। तो इस प्रकार से कलर कोड में भी उसे दर्शाया जाता है। तो यह थी बेसिक जानकारी AQI यानी कि Air quality index के बारे में। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। अगर कमेंट में आप अनकंफर्टेबल हो तो डायरेक्टली मेल कर सकते हो Q N A dot H M at the rate Gmail dot com पर। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।